नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसे कि होलाष्टक लगने वाला है तो सभी शुभ कार्य, मांगलिक कार्य आठ दिनों के लिए बंद हो जाएंगे। यद्यपि पंचांग में, कैलेंडर में विवाह मुहूर्त भी है और तमाम और भी शुभ मुहूर्त हैं, लेकिन मैं पहले भी आपको बताई हूँ कि शुभ मुहूर्त होलाष्टक के दौरान होने पर भी आप विवाह न करें, ऐसा विवाह ज़्यादा दिन तक नहीं चलता। और मैं आपको बताऊंगी कि इस बार होलाष्टक आठ दिनों का नहीं, नौ दिनों का। आष्टक यानी आठ दिनों का नहीं है, नौ दिनों का है। और बताऊंगी आपको कि होलाष्टक में क्यों शुभ और मांगलिक कार्य नहीं होते हैं, ये भी बताऊंगी। यानी कि आप देखोगे, आपको पंडित जी, मान लीजिए आपके यहाँ बेटी या बेटा होंगे तो पंडित जी हो सकता है मुहूर्त भी रख दिए होंगे कि होलाष्टक के दौरान ही विवाह हो, तो पड़ गया होगा तो करना पड़ेगा, लेकिन जिनका विवाह न पड़ा हो वो होलाष्टक के दौरान विवाह न करें। और सोलह संस्कारों में से पंद्रह संस्कार कोई भी न करें। बचा एक संस्कार मृत्यु, यानी कि अंतिम संस्कार, उसको तो करना ही पड़ेगा। यानी अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो अंतिम संस्कार करना ही पड़ता है, उसको तो नहीं टाल सकते। लेकिन बाकी सोलह संस्कार में से पंद्रह संस्कार नहीं किए जाएंगे। गृह प्रवेश, गृह प्रारंभ, मुंडन, विवाह, तिलक, बरच्छा, सगाई नहीं करेंगे। गोद भराई वगैरह कर सकते हैं क्योंकि उसका माह निश्चित रहता है। जैसे कि मान लो अन्नप्राशन, तो अन्नप्राशन का माह निश्चित है कि छः महीना के अंदर ही करते हैं। और गोद भराई का भी माह निश्चित होता है, सातवें महीना जिस महीने करना होता है उस महीने, तो ये सब चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन बाकी और सभी चीज़ें ना करें। ऐसा ही अनुभव में आया है कि होलाष्टक के दौरान किए गए विवाह पहली बात तो चलते नहीं हैं, और मान लीजिए कि ग्रह प्रबलता के कारण चले भी तो पति पत्नी में या ससुराल वालों में अनबन बनी रहती है, अशांति और अभाव बने रहते हैं। तो विवाह वगैरह काफ़ी पूरे जीवन निभाना पड़ता है, तो विशेषकर विवाह बिल्कुल ना करें, कोई भी शुभ कार्य ना करें। यहाँ तक कि होलाष्टक के दौरान कोई भी चीज़ों का क्रय विक्रय, फ्लैट वगैरह लेना, भूमि लेना, ये सब भी मना है। आप पूछोगे कि क्यों मना है? क्योंकि प्रहलाद जी जो कि श्री हरि विष्णु जी के परम भक्त थे, तो हिरण्यकश्यपु प्रहलाद जी के पिता थे। वो प्रहलाद को विष्णु आराधना करने से रोकते थे, लेकिन प्रहलाद जी विष्णु आराधना करते थे। बहुत सारी प्रताड़नाएं दी, उनको पर्वत से नीचे फेंक दिए नदी में, फिर भी वो बचे। इसी प्रकार से बहुत प्रताड़ना दिए और अंत में उनकी हिरण्यकश्यपु की बहन होलिका नामक उनकी बहन थी, जो कि ब्रह्मा जी से वरदान पाई थी कि उनको अग्नि जला नहीं सकती, लेकिन वरदान का दुरुपयोग करने के कारण फागुन महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा में अर्धरात्रि के समय जब प्रहलाद जी को लेकर बैठती हैं तो भस्म हो जाती हैं और प्रहलाद जी श्री हरि का जाप करते हुए आग से बाहर आ जाते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ कि इसलिए वेदना भरा है ये, क्योंकि फाल्गुन महीने के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से शुरू होके और फाल्गुन महीने की पूर्णिमा में समाप्त हो जाता है होलाष्टक, यानी पूर्णिमा होलिका दहन के साथ ही होलाष्टक समाप्त हो जाता है। पर इस बार होलाष्टक नौ दिनों का है, यानी जो तिथि है शुक्ल पक्ष की जो तिथि है नौवीं तिथि, दो दिन पड़ने के कारण होलाष्टक नौ दिनों का पड़ रहा है, यानी कि 27 फरवरी से शुरू होके और ये 7 मार्च तक चलेगा। 8 मार्च को होलाष्टक समाप्त हो जाएगा। फिर आप जो 9 तारीख को और बाकी जो तारीखों में विवाह मुहूर्त हैं उसमें आप विवाह कर सकते हैं। और आपको बता दूं कि क्योंकि प्रहलाद जी श्री हरि विष्णु के परम भक्त थे और इन आठ दिनों में साम दाम दंड भेद सभी प्रकार की प्रताड़नाएं प्रहलाद जी को दिया जाता था हिरण्यकश्यप के द्वारा। तो भगवान श्री हरि विष्णु जी के साथ सभी देवगण, भगवान श्री गणेश जी, श्री ब्रह्मा जी, शिव जी, इंद्र, सभी देवगण बहुत व्यथित थे, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु जी के आराधक सभी के सम्माननीय होते हैं। सभी देवता कुछ न कुछ युक्ति भिड़ा रहे थे, युक्ति कर रहे थे कि प्रहलाद इनके यातनाओं से कैसे बचें। जब व्यक्ति देवता ही, देवता तो और दानवों से व्यथित रहते थे उन युगों में, तो जब देव इन आठ दिनों में खुद ही व्यथित हैं तो इसीलिए अपने भक्तों को शुभता प्रदान नहीं कर सकते। क्यों? उनका भक्त प्रताड़ित होता रहता है, दृष्टि होता है उनके भक्त प्रहलाद के ऊपर होता है और आपस में मंत्रणा होती रहती है कि इनको कैसे बचाया जाए और इस दानव को कैसे मारा जाए। तो इन दिनों में, आठ दिनों में होलाष्टक का जो आठ दिन होता है, इस दिन में कोई भी देवता अपने भक्त को शुभ कार्यों की शुभता प्रदान नहीं करते। इसीलिए होलाष्टक के दौरान, होलाष्टक के आठ दिनों में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। और श्री प्रहलाद जी के जैसे ही सभी भक्तों को श्री हरि विष्णु जी के नामों का, मंत्रों का इन आठ दिनों में विशेष जाप करने से जो व्यक्ति जाप करता है उसके भी कष्ट दूर होते हैं और जो भगवान श्री हरि विष्णु जी के भक्त होते हैं उनके भी कष्ट दूर होते हैं। यानी से मान लीजिए कि आपके किसी रिश्तेदार के ऊपर कोई कष्ट है तो ये आप श्री हरि विष्णु जी का नाम का जप करके आप बोलोगे कि हमारे इस रिश्तेदार के ऊपर कष्ट है, दूर हो जाए, तो भगवान उनके ऊपर भी कृपा करते हैं। इन आठ दिनों में भगवान श्री हरि विष्णु जी के मंत्रों का जो उच्चारण, जप, पूजा होता है, इसका काफ़ी फल होता है। तो इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि इन आठ दिनों में बहुत सारे लोगों के यहाँ विवाह होगा, तय हो गया होगा, होने वाला होगा, तो वो लोग तो टाल सकते नहीं कि हमारे कहने से आप लोग टाल दोगे, फिर अपने पंडित से पूछोगे, फिर बोलोगे शारदा पांडे मना करी हैं शादी न करो। तो मैं फिर से बोल रही हूँ कि कई ऐसे मुहूर्त हैं, विवाह मुहूर्त भी है, तमाम ऐसे मुहूर्त हैं, लेकिन मेरा सिर्फ ये कहना है कि इन व्यथित आठ दिनों में शुभ कार्य न किए जाएं, क्योंकि आपको पूरे जीवन शुभता पानी है, तो होलाष्टक बीतने के बाद ही ये शुभ कार्य करें। इन आठ दिनों में शुभ कार्य तो मना ही रहता है, खरीदना बेचना या जो जैसे सोन खरीदना है, सोना भी ऐसी चीज़ होती है कि आजीवन व्यक्ति अपने पास उसको रखता है, तो ये सब चीज़ों का क्रय विक्रय भी इस व्यथित आठ दिनों में नहीं करना चाहिए। तो होलाष्टक के बारे में मैं आपको जानकारी दी कि 27 फरवरी से शुरू होके 7 मार्च तक, यानी होलिका दहन के साथ ही समाप्त होके 8 तारीख को समाप्त हो जाएगा। तो जो 9 वगैरह तारीख को जो भी तिथियां हैं विवाह के, उसमें शुभ लग्न में विवाह हो सकते हैं। जैसे कि दुकान आप खोलना चाहते हैं तो दुकान पूरी तरह से बन गया है, उसका आप उद्घाटन करना चाहते हैं। फिर आपका बहुत सारे लोग दुकान जैसे खोले हैं तो ज़रूरी नहीं कि वो होलाष्टक के समय ही खोले हैं तो उनका नहीं चल रहा है। तो होलाष्टक के समय खोली हुई व्यवसाय, जो भी शॉप वगैरह होते हैं, दुकानें होती हैं, वो भी होलाष्टक के समय नहीं खोलना चाहिए, क्योंकि इन्हीं सब चीज़ों से पूरा जीवन चलता है, जीवन यापन होता है। तो इन चीज़ों पर ध्यान रखना चाहिए। जब अति शुभ समय होता है उसी समय भगवान की कृपा प्राप्त करते हुए ये सभी शुभ कार्य आप करें। बताई हूँ कि गृह प्रवेश, गृह प्रारंभ, ये सब चीज़ें नहीं करनी है, लेकिन अगर आपका घर बनना शुरू हो गया है तो उसको नहीं रोकना है, उसको बनते रहने देना है घर को। हाँ, मेन गेट नहीं लगाना है, छत भी नहीं ढालना है, क्योंकि मकान जब बनता है तो कई चीज़ें होती हैं मुख्य मुख्य, जैसे नेव पूजन हुआ, फिर जो आजकल वो लेंटर ढालते हैं, जिसको बीम वगैरह बोलते हैं, लेंटर ढालते हैं, उसको भी शुभ मुहूर्त में ढालते हैं। फिर मेन गेट जब लगाया जाता है तो उसकी भी विशेष पूजा होती है, तो मेन गेट न लगाएं। और छत ढालने में भी विशेष मुहूर्त में छत भी ढाली जाती है, क्योंकि छत का बहुत महत्व होता है। कहा जाता है कि हमारे सिर पर छत नहीं है, या हम बहुत भाग्यशाली हैं कि हमारे सिर पर छत है, तो छत का भी बहुत महत्व होता है। बाकी दीवारें बनना, उस बाकी चीज़ें होती रहने, मान लीजिए फर्शीकरण कराना है, टाइल्स लगवाना, बाकी सब काम करते रहें, लेकिन इन कामों को नहीं रोकना है। मेन गेट और छत अगर नहीं पड़ी है तो नहीं डालना चाहिए इन होलाष्टक में। और बाकी और जो भी शुभ कार्य हैं, सोना खरीदना हुआ, बाकी और चीज़ें, ये सब चीज़ों को नहीं करनी है। यहाँ तक कि पहले जब जैसे अभी कार वगैरह खरीदते हैं वो भी नहीं खरीदना चाहिए। पहले लोग घोड़ा वोड़ा जो खरीदते थे वही वाहन था, तो इन आठ दिनों में नहीं खरीदते थे। जैसे बताए कि प्रभु कृपा प्राप्त नहीं होती, तो उसी प्रकार से जो हिरण्यकश्यप था महादानव, तो जब ये प्रताड़ित करता था प्रहलाद जी को, तो अपने प्रताड़ना के साथ, यानी प्रहलाद जी को प्रताड़ित करने के साथ साथ जो प्रभु भक्त थे उस समय, जो विष्णु जी का जाप करते थे उनको जाप नहीं करने देता था, हवन नहीं करने देता था, पूजन नहीं करने देता था। तो जो अनिष्ट शक्तियां हैं, जो अनिष्ट शक्तियां थी उस समय, तो जैसे प्रभाव दशहरा के दिन रावण दहन क्यों करते हैं, मनाते हैं, तो उसी प्रकार से इन चीज़ों को मनाया जाता है। तो उसी प्रकार से जितनी अनिष्ट उपद्रवी शक्तियां हैं वो इन आठ दिनों में काफ़ी उपद्रव करती हैं। इसीलिए इन आठ दिनों में शुभ कार्य वर्जित रहते, कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता कि जो नकारात्मक शक्तियां हैं वो प्रबल हो जाती हैं और जो भगवान के भक्त हैं उन्हीं के ऊपर वो ज़्यादा हावी होती हैं। तो इसी इस दौरान अगर भगवान के भक्त या कोई भी शुभ कार्य करता है तो वो उस पर हावी हो जाते हैं और उस शुभता को अशुभता में बदल देते हैं। इसीलिए इन आठ दिनों में उन प्रबल शक्तियों को शांत करने के लिए, दूर भगाने के लिए श्री हरि का जाप किया जाता है, तुलसी पूजन किया जाता है, होम किया जाता है, मंत्रों का जाप दान किया जाता है, जिससे वो अनिष्ट नकारात्मक शक्तियां घर से और व्यक्तियों से, घर वालों से दूर रहें, सकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश करे और सात्विक बने रहने पर ये सभी शक्तियां दूर ही रहती हैं। और जब ये सब चीज़ें बीत जाएं तो भगवान की कृपा प्राप्त करने के लिए शुभ कार्य करना चाहिए। तो आपको मैं होलाष्टक के बारे में बताई हूँ कि क्यों शुभ कार्य आठ दिनों में बंद हो जाएंगे, क्यों नहीं करना चाहिए, क्या इसका प्रभाव है। और इसके पहले Asan Zindagi में बहुत सारे वीडियो होली के बारे में दिया गया है, तो आप उसको भी देखें। और जितने भी वीडियो, जितने पर्व आ रहे हैं, सभी पर्वों के वीडियो आपको हम ऐसे ही देते रहेंगे। तो आप सभी हमारे साथ ऐसे ही बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।